महिला टेलेंट सो कायोजन किया गया जिसमें सेकडो महिलाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया टेलेंट सो में पहुँची सवी महिलाओं ने अपनी प्रितबा को मंच के माद्यम से दर्साया इस सो में मुख्य रूप से अतिती के रूप में पहुँची वरिष्ट समाज सेवी सोनिय तनेजा ने माहिलाओं की प्रितबा को प्रोसान देते हुए कहा कि आज के समय की हर माहिला बैतर गरड़ी होने के साथ साथ समाज में बैतर प्रदरसन कर देश के उत्थान में विशेस योगदान दे रही हैं अगर उन्हें जरूत है तो एक मंच की जिसके माद्यम से वह अपने को बहतर साबित कर सकती हैं इसके साथ ही वरिष्ट समास सेवी सोनिय तनेजा ने माहिला टेलेंट सो के जरिये वहां मौजूद सेकडो माहिलाओं को निसुल्क वीपैड भी बित्रड किये इसके साथ ही उन इसके एंसर की समस्या में प्रती दिन एजाफा होता जा रहा है माहिलाओं की सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए मार्केट में वीपैड को लॉंच किया गया है और स्कूल कॉलेज विश्वुद्यालों में छात्रों को जाग रुक कर निसुल्क वेंडिंग मसीन लगा कर वीपैड को वित्रड किया जा रहा है मेरा नाम है सुनिया तनेचर और मैं हर्याना से हूँ फ्रीदाबाद में में रहते हूँ बहुत सरकारी स्कूल हैं बहुत सरकारी स्कूल हैं बहुत सारे प्रईवेट स्कूल हैं जहां पर मैं पर्सनली смож में खुद वी पैड दुवारा हम वेंडिंग मशीन जो होती है, जो सेनेटरी पैड के एक वेंडिंग मशीन होती है, वो हम स्कूल्स कॉलेजिस में फ्री इंस्टॉल करते हैं, और उसमें पैड भी देते हैं, ताकि जिन बच्चियां या जो बेटियां इसको खरीद नहीं सकते ह लिए पैसे नहीं है, तो उस वो वेंडिंग मशीन से अपना पैड लेके वो यूज कर सकते हैं, तो यह हम एक साथ-साथ सेवा भी कर रहे हैं, हर स्कूल्स में, हर कॉलेजिस में, और अभी तक हम सो से जादा वेंडिंग मशीन फ्री इंस्टॉल कर चुके हैं हरयाना में, पैसे नहीं किया है, आगे कोशिश है कि हम यहां पर भी हर स्कूल, हर कॉलेजिस में जरूर इसको पहुचाएंगे, तो मैं हरयाना कोई को मुक्ता दी जाएगा, आपके रहा स्मास करें के रहे हैं, और भारत देश की बेटियां हमारी हैं, वो हमारी देश की बेटियां हमा आज आपके बारा सेमिनार किया गया और दिसमें कि कहीं मैलाओं को आपने फुल कर चरिकी पैट्स के बारे में जानकारी दी, साथ के साथ जो है आपने भी पैट्स के बारे में जानकारी दी, तो इसके बारे में पुरब स्कास दी देखे हर घर में बेटी है हर घर में माँ है और बहुत सारी ऐसी जानकरिय हैं जिसके बारे में हमारी बेहन बेटियों को नहीं पता मैंसुलेशन यानि महीना एक ऐसा है जो हर महीने हर बेहन बेटी को आना है तो इसके बारे में पूरी जान करें और किस तरीके के product यूज करने चाहिए किस साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए बहुत ही आहम बाते हैं जो बहन वेटियों को बहुत जरूरी है इसके बारे में education देना तो आज मेरी questions थी कि मैं जादा से जादा बहनों को इसके बारे में aware कर सकूँ और एक pad है V-pad ये कैसा pad है मेरे हिसाब से हर बहन को use करना चाहिए और use करने से आप ही बता पाएंगे कि इसमें और बाकी brands में क्या फरक है क्योंकि हम जिस पर काम कर रहे हैं हम काम कर रहे हैं एक ऐसे pads पे जो बहनों को सुरक्षित कर सके और I think उसमें से सबसे अच्छा जो है ये V-pad है V-pad देखिए एक cotton based pad है और इसके अंदर organic gel है और ये एक ऐसा pad है जो सारा दिन आपको सूखा रखेगा आपको comfortable लगेगा और बहुत जरूरी है जब महीना आता है सारा दिन जो हमारी बहने है वो बहुत गीलेपन से बहुत प्रिशान होती है और इस गीलेपन की वज़े से उनको बहुत सारी बिमारिया रैशे इचिंग इस तरीके की बिमारियों का वो शिकार होती है अगर आप शायद सूखा रखेंगे अपने आपको तो बहुत ही comfortable भी feel होगा बταιते हैं अगर अगर आप एक लर वी पैड पहले तो कहते हैं पहले इस्तेवी चाह करें सब्सकत पार के तरी के मिपार रखेंगे व्रफंटी worthy of the planet नहीं होती है कि उनको मुंका भी नहीं मिलता जगय भी दिन मिलती चैज़ करने की लेकिन अगर आप वीपैड यूस कर no अगर आप डाप ासी सीचे दहीं कर पारे तो आप फील नहीं होगा कि आपको ऑंजनसी है या आपको चेंज कर options यह बहुत तो मोदी जी की जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है स्टार्ट अप इंडिया एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो हमारे देश को एक नई दिशा की ओर लेकर जा रहा है लोगों की सोच बदल रही है लोगों को नए नए जरीये मिल रहे हैं अभी आगे का मिशन है लाखों बहनों का और फिर दीरे दीरे हम और महीनत करेंगे और कोशिश करेंगे कि बहने जादा से जादा इसको पसंद करें और इसको यूज करें इस्तमाल करें और स्वस्त रहें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो स्वस्त रहे महीरें के दोरान ये हमारा मिशन है